अच्छा आप लोग सब लोग जो है वो खुद को अन्म्यूट भी कर सकते हैं तो अवाज क्लियर है तो जो है वो हमारा सेकंड जो है वो सेशन है लिस्टिंग अप्रिवियस जो है वो सेशन के अंदर हम ने जो है वो बायर इंटेंट ओर डिस्कवर बिल्टि और कनिवरिजन की जो है लोग लास्ट टाइम जो नहीं कर सके थे तो आई थिंक उन्होंने रिकारड़ भी देख लिया होगा तो आज की सेशन में जो है वो अगर तो प्रिवियर सेशन के रिलेक्टर भी को क्वेस्चन को क्वेरी है तो आप वो पूश सकते हैं बाकी जो है हम फुर्दर जो है वो फ पीपीजी पर मैं आके कंफ्यूज हो रहा था कि पीपीजी है क्या तो अभी तक से पीपीजी से पाड़ने के लिए तैया लेकिन एस सच मुझे क्लिया नहीं है कि जैसे प्रोटक आप उन्टिंग करते हो तो उसमें आप उसको सैट करते हो इसको एवैलिए करते हो लेकिन पीपीजी का मुझे एक मैं मकसद है वह मुझे समझ में आए था इसका मदलब एक तो मुझे इस बात समझ माईं कि है रैंकिंग और नांच रैंकिंग में आता है इसके लाव में जब इसका जो सभी से वो था नौज़िज वो समझ में आई नहीं रही थी इवन कोर्स देखने के बाद देखे इसमें पाद समझ आई मेरी थोड़ी पीपीसी में अभी उस तरह हम एड़र्टाइजिंग कंसॉल पे तो गये नहीं है कि मैं आपको कहूं कि आपको अगर समझ नहीं आई तो आप भोड़ पीछे अभी तो हम स्टार्ट कर रहे हैं चीजें ठीक है तो अगर पीपीसी में आपको अफ्कॉर्स वो एक अलाइदत से जो है जब हम एड़र्टाइजिंग मैनेजर में जाएंगे वहां पे अपनी जो है है वह चीज़े है अपनी पूलगा जायज भी है क्यूंकर आप झत् मैं आपको मैं आपको केंपैन हम एनों लेजातों हम चले अगर जो आग़री स मूराद तो वहां क्या होगा कि I mean वो पीपीसी का जो अब्जेक्टिव है ना टू इंक्रीज दी विजिबिलिटी अफ दी प्रॉडक्ट वो है ठीक है लेकिन उसमें भी जो आ जाएगा ना प्रॉब्लम फर्दर लिस्टिंग की वज़ा से जो प्रॉब्लम आएंगे वहां पे सेल्स जेनरेट नहीं हो रही तो प्राबलम कहां पहां में का पहां पे है पृब्लम फिर रिजिसन में गया, में आप उसको फूली ऑंडरस्टायंड कर लेंति एक जब आहसा मों जो है उपवर जाते जाएंगे और तो उसमें आपकी वो सारी कंफूशन्स दूर हो जाएंगी जो अभी आपकी पीपीशी के रिलेटेट है तो इन्शाला इन दी एंड आफ इस कोर्स नहीं होंगे आपको ठीक है लेकिन स्टार्ट पर तो होगी जी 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 अच्छा नेक्स्ट कौन कुछ बता रहे थे आपकी आवाज जो है वो कट गई जी कोई और कुछ कह रहा था अच्छा चलें ठीक है मैं जो है वो स्क्रीन शेयर करता हूं आपके साथ अच्छा आज का जो है वो हमारा सेशन वो मुस्ली है लिस्टिंग अप्टिमाइजेशन में फ्रेंट अप्टिमाइजेशन के उपए ठीक है अब उसमें इसमें आल्रेडी जो है हमारे पास जो प्रोड़क्ट एक वजूद है उसको भी हम साथ-साथ देख लेंगे उसकी और फिर नेक्स सेशन में जो है हम बैकेंड अप्टिमाइजेशन और उसके बाद जो है ना अब आपकी जो है वो तरब को देखते हुए मुझे ऐस सुन ऐस पॉसिबल जा है वो कैंपेंड मैनेजर में जाना पड़ेगा ठीक है तो हम जो है वो बकाइदा पीपीसी पॉइ लिस्टिंग ऐलीमेंट्स उसमें भी फर्दर फ्रेंट अच्छा भी जब हम दिसकवरिपल्टी और कि बात की ति तो चंवर्जिंग जो आपका हो रही होती यह वो आपके अप फ्रंट ऐंड्स के का डिरेक्ट रिलेशन नहीं होता पैकर से और दो होता है इं डिरेक्ट व के लिए इसके जो फंट-end के मेंन्त्स हैं जो के करते हैं ट्रैफिक को लाने में और कनवरिजन को लाने के उसको जो हम वन बाई वन जो है डिसक्स कर लेते हैं और कि इनको कैसे हम अप्टिमाइज कर सकते हैं Specially PPC Point of View से Sponsored Traffic के Point of View से Frontend में हमारे पास जो Main Elements है सबसे Important जो है Top पे जो पे ट्राफिक को लाने में Help कर रहे होते हैं वो है एक हमारा Title हमारा Main Image आर्दोस में Secondary Images भी है इसके इलावा हमारा Price Point और हमारा Review Rating ठीक है यह वह एलिमेंट्स हैं लिस्टिंग के जो के चाहिए स्पॉंसर ट्रैफिक है चाहिए वह आर्गनिक ट्रैफिक है उसको आपकी प्रोडक्ट टिटेल पेज यानि के पीडीपी के ऊपर लैंड कराने में हेल्प कर गया होता है यह जिसको पीपीसी के इंटर्म हम देखेंगे CTR ठीक है अब वो CTR वो सब कुछ वो हम बाद में डिसकास कर लेंगे अभी यह कि ट्रैफिक जब एक कस्टमर जो है अच्छा अब जैसे के वी यूजेबल सिलिकान स्ट्रेच लिड्स जब यह कस्टमर जो है वो में पेज पे लिखता है तो उसके बाद वो किन लिस्टिंग को ओपन करेगा और किन लिस्टिंग को ओपन नहीं करेगा यह डिसाइड करेगा उसका टाइटल उसकी इमेजिज उसका प्राइस पॉइंट उसका रिव्यूज और रेटिंग अब यह जो चीजह हैं ना रिव्यूज और रेटिंग हो गई इस सारे ची है तो अफकोर्स वो जब पीपीसी में हम देखा होंगे तो उसमें हम पीपीसी या न्यू लिस्टिंग के उपर पीपीसी की जो है उनको भी हम डिसकर्स करेंगे और जो ओल लिस्टिंग है या स्ट्रग्लिंग लिस्टिंग है उनको उपर पीपीसी कैसे चलानी है वो भी हम लेकिन यह ट्रैफिक लाने में जो है वह आपका यह एलिमेंट्स में रोल प्लेग कर रहते हैं ठीक है अच्छा इसके इलावा जो है वो लिस्टिंग एलिमेंट में जो के आप तो पर काउंट तो नहीं किया जाता बलके इम्पोर्टेंट चीज है एजब पीपीसी मैनेजर भी और सेलर भी और सर्वेस्ट प्रवाइडर के स्टॉक ठीक है इस वेरी वेरी इंपोर्टेंट चीज इस लिस्टिंग की आप में से कुई अन्वीट है उसकी आवाज मुझे आरी है पैको के अच्छा चले नेक्स्ट एलिमेंट है स्टॉक कि आपकी जो इन्वेंटरी है वो अवेलेबल टू सेल है अफकोर्स यह शाहिद मुझे ही मेरी आवाज रिफलेक्ट हो के आ रही है आप लोग को डबल आवाज अचली इको होरी आपके आपके आवाज आप इसके सब को म्यूट कर दें और फिर थोड़ा बहुत बीच में ग्याप दिया करें क्वेश्चन पूछने के लिए बिकुस कभी किसी किसे बाइ मिस्टेक अन्म्यूट हो जाता है और फिर इस तरह से डिस्टर्बंस रहती है मैं सब कुम्यूट कर दूँ किसी कास्प कहते हैं स्पीकर खुला वह तो उसकी वजह से आवास बाउंस हो रही है कि आप सब को म्यूट कर दें वह बेटर होगा ठीक है मैं जो है वो सब को एक तो अन्म्यूट कर ओके को जो है इंपोर्टन्ट चीज है जब भी आप किसी लिस्टिंग के ओपर पीपीसी चलानी होती है तो एक और चीज जो आपने मेक्शुर करनी होती है वो स्टाक है ठीक है अब इसकी इंपॉर्टन्स पे भी हम आते हैं और अफकोर्स बुलिट पॉइंट्स यह वो चीज़े हैं जो जब आप ट्रैफिक लैंट हो जाती है आपके प्रोड़क्ट टिटेल पेज के उपर तो उसमें उसको सेल्ज लाने में या कनवरिजिजन में जो है वो हेल्प कर रही होती है इसके इलावा जो है यह तो खैर एमजॉँन से ही हमें आ जाती है अचा बकी हमारे जो है वो एपलेस कंटेंट या objective enhance brand content जो है वो आ जाता है वो definitely यह जो है चुकि लाइफ स्टाइल इमेज इस वगारा होते हैं तो इट हेल्पस अलॉट इं कन वर्जन चाजी और इसके इलावा हमारे पास question and answers होते हैं इस आर वेरी इंपोर्टन ठीक हैं की भी हम importance और इसको करते हैं और next जो है last but not the least जो है वो आपके reviews and ratings है ठीक है which is very very important as per amazon internet data जो 78% जो customers हैं वो आपके reviews ratings को देर खने के बाद ही buy कर रहे होते हैं अच्छा जी तो चलें उस पे आते हैं one by one सबसे पहले जो है वो हम title को देख लेते हैं कि title optimization से जो है वो क्या मुराद है या आपका title कैसे होना चाहिए अच्छा इसमें सबसे basic चीज तो यह है कि जो title के अंदर है जो हम चीजे input करते हैं apart from some standard practices वो निश्च पे बहुत ज्यादा depend कर रहे होते हैं ठीक है दो चीजों पर depend कर रहा होता है अगर हम इसमें जो है वो पहले title को discuss कर लें तो एक यह जो title dictate हो रहा होता है यह एक निश्च इसको dictate कर रही होती है और दूसरा जो है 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 टाइटल के अंदर जो है दो चीजें जो है वो इसको डिक्टेट कर रहे होती है कि टाइटल के अंदर क्या information पुट करनी है क्या नहीं करनी वो आपकी जो निश्च है और आपका जो जैसे जैसे प्रोड़क्ट की जो लिस्टिंग है उसकी जो लिस्टिंग की जो एज है वो उसकी लिहाज से टाइटल अवर दी पिरिड आफ अप्टिमाइज होते रहते हैं आप कभी उठा की देख लीजिएगा जो बड़े ब्रैंड्स हैं जैसे एडिडास हो गया या मतलब जो भी होता है ठीक है वो अफ्कोर्स वो जिस स्टेज आफ लाइफ की उपर वो ब्रैंड्स होते हैं वो एक ऐसे उसकी उपर होते हैं कि अगर यह यह सिल्ड्रो है ना नो वन नोस अबाउट इट ठीक है अगर मैं यहां पर एडिडास लगा दूना तो मुझे हो सकता है इसमें ब चोटे और मीडियम सेलर्स के जो लिस्टिंग का स्टाइल होता है वो डिफरेंट होता है ठीक है कभी भी आपने अपनी लिस्टिंग को किसी बिग ब्रैंड के साथ कंपेर नहीं कीजिएगा क्योंकि उनके कुछ और ही प्रोटोकॉल होते हैं उनका जो है वो बैसिकली वो आइमीन उनका जो है वो आप यू समझने के नाम ही काफी होता है ठीक है अच्छा अब जो यूटोपिया है यूटोपिया जब प्रोड़क्ट लांच करता है तो उकाद के जो सेलर्स हैं ब्रैंड्स हैं उनके साथ ही अपने आपको कंपेर करके चलना होता है और इसके टाइटल को और बाकी चीज़ों को अच्छा तो चले निश और लिस्टिंग एज तो एक वरियेबल हो गया लेकिन अगर हम इसमें बात करें इसकी के वो कौन से स्टैंडर्ड चीज है जो आपकी बैसिकली टाइटल के अंदर होनी चाहिए तो उसके अंदर जो है आपका ब्रैंड नेम ठीक है ब्रैंड ने आपका टाइटल के अंदर डला होना चाहिए इसके लावा आपका में कीवर्ड और साथ में जो है वो आपका एक जो जो भी रमीज़ भाई आपकी जो बैटरी है वो स्लीप हो रही है तो प्राइनी जैसे मैंने पहले कहा थे कि यूर नाट एक इसपक्ट की तो बात ही नहीं कर गाना तो अप्टिवाइज पॉइज से अप्टिमाइज़ेशन पॉइज से हम बात कर रहे हैं इसके इलावा जो है आपका में कीवर्ड और आपका जो भी यूनीक सेलिंग पॉइट है ठीक है वह एक प्रीमियम क्वालिटी भी हो सकती है वह एक आप जो एक एक एक्स्ट्रा वैल्यू एड़ कर रहे हैं इन टर्म आफ आफ आई मीन कोई एक्स्ट्रा फीचर जो के लाइफ को उनके मजीद असान बतार है ठीक है तो यह बैसिकली किसी भी टाइटल का जो है वह एक इं हम हमें तो कोई जानता है धी है तो हम ब्रेंड नेम जो है क्यू डाले है था ठीक है बात यह है कि हम सब लोग जो है वो प्रेवेल लेबल कर रहे होते हैं और हमारा जो कोशिश होती है वो ब्रैंड बिल्डिंग के ओपर होती है नो डाउट हम स्टार्ट में जो है वो आन अमजान ट्रैफिक को कैप्चर कर रहते हैं बट आवर गोल इस तो एक्सपैंड ठीक है बाद में स्पे है और इंपॉर्टन स्पेस है तो हम इसको अपनी कीवर्ड स्टफिंग में क्यों ना यूज कर दें ठीक है तो पहली बात यह है कि नो कीवर्ड स्टफिंग ठीक है उसकी रीजन हम जो है वो डिसक्स कर लेते हैं अच्छा ब्रैंड नेम आपका होना चाहिए बिलकुल होना चाहिए आज आप छोटे ब्रैंड है बाद में और रिसंडी अभी मैं काफी अकाउंट्स पे इसका जो है मेरी अपनी प्रैक्टि यह होती है कि मैं ब्रैंड नेम को पीपी सी के अंदर एक सेपरेट जो है वो केंपेंड के अंदर यह किसी अल्रेडी फ्रेज ब्राइब की केंपेंड में हाई बिट के उपर लगा के छोड़ देता हूं त्यूंकि मुझे पता है उस पे उपर जो है मेरा हैंड़िड परसे करना ही करना है लेकि जब आप ब्रैंड विजिबिल्टी बना रहे होते हैं नौ चाहिए वह स्पॉंसर्ड है होगी इसकी आडियंस अपनी अमाजन भी होगी और आफ अमाजन भी तो क्या वो ब्रैंड जब 2000 रेटिंग्स होती है तब बनता है ब्रैंड आपका डेवन से बनता है ठीक है अभी से आप जो है वो जाए वो पीपीसी से ट्राफिक विजिबिल्टी इंकरीज कर रहे हैं जैस करेंगे और उसकी प्रोड़क्ट क्वालिटी अच्छी होगी और वो बाहर बाहर आएंगे तो यह तब जो है वो यह जो नाम है वो उनके दमागों में रह जाएगा एडिडास कभी एडिडास नहीं था जब तक कि वह एडिडास नहीं बना ठीक है वह अपनी आफकोर्स प लाइफ की उपर पहुंच चुका है तो वो ब्रैंड बन चुका है तो इसलिए आप टाइटल में यह गलती न करें कि आप अपने ब्रैंड नेम को स्किप करें अच्छा इसके इलावा जो भी आपका हाई इसमें मैं फर्दर मॉडिफिकेशन कर दूँ हाईली वैलिवेंट हैं हाई सर्च वालियम में कीवर्ड अब में कीवर्ड वो में कीवर्ड नहीं जो के so called में कीवर्ड आपको हेलियम बता देता है विचिस वेरी वही ब्रॉड यहां पर जो है वो इसके उपर मैंने चेक जो लगा दिया है वो लगा दिया हाईली रेलिवेंट एड हाई सर्च वालिया तो अगर तो उस में कीवर्ड के अंदर ये दो खसुसियात होनी चाहिए कि वो हाईली रेलिवेंट भी हो और हाई सर्च वालियम भी हो रेलिवेंट सी पहले पर आएगी सर्च वालियम बाद में आएगी अगर ए के अंदर जाने के लिए जो के जिसकी हाई और अफ कोसरच वालियम जो है वह वह भी हाई यह 10,000 इस्टिल हाई not as high as 20,000 but still it's high ठीक है तो आपको जो मेन कीवर्ड होना था यह इट मस्ट भी हाइली रेलिवेंट हाई सर्च वाले हैं यह जब हम ट्रैफिक रिसर्च के ओपर बात करेंगे सर्च की बात करेंगे तो वहाँ से भी हम कीवर्ड का चीवर्ड की चियो कि पीपीC को कोन से की बुलिट वं है जो के बुलेट्स के अंदर जाने ठीक है जी अच्छा और इसके इलावा आपका यूनीक सेलिक पॉइंट आए गया है जिसको मैंने यहां पर शार्ट फार्म में यूएस पी रहता है यह तो है आपके टाइटल का इंटेग्रल पार्ट जो कि उसके अंदर होना चाहिए अब इसकी जो सिलिकान स्ट्रेच लिड है अगर हम इसको इस क्राइटेरिया के ऊपर रखना चाहें तो हम इसको देख लेते हैं ग्रेंड नेम अलरेडी इन्होंने डाला हुआ है ठीक है गुड है इसके इलावा है वी जूजेबल सिलिकान स्ट्रेच लिड्स पैक ओफ फिफ्टीन नैच्रल सिलिकान स्ट्रेच ल अब ब्रैंडें बिलकुल है हाइली रेलिवेंट कीवर्ड वी जूजेबल सिलिकान स्ट्रेच लिड्स इसको यहां पर अकामोडेट किया है होगा क्या कि जो स्ट्रेच लेड्स है उसको भी यह टारगेट कर रहा है सिलिकान स्ट्रेच लिड को भी टारगेट कर रहा है कि यह बेसिकली चार फ्रेज लेकि आएगा ना सिर्फ ट्रैफिक ले के आएगा बलके धली वैलीवन ट्रैफिक ले Judah यहां पे फर्दर पैक-फर्टी is यह पीज़्ट को दिक्टेट करती है आपकी निश तो अब मुझे नहीं पता कि इस पैक आफ थर्टीन की कितनी importance है लेकिन of course जब इसके उपर लिस्टिंग बनाई गई होगी और जो है वो audience insight और reviews को study किया गया होगा तो यह देखा गया होगा कि customer जब आता है stretch leads देखने के लिए तो वो देखता है कि इसमें pack कितने का है ठीक है तो वो pack को देखके आपकी लिस्टिंग के अंदर इंटर होता है तो वहां से शायद इनको यह signal बिला कि pack of 13 is very important to highlight here तांके लोग देख सकें के भाई यह pack of 13 है ठीक है जी अच्छा अब next है जी natural silicone stretch leads I will consider it as a keyword stuffing ठीक है यह इन्होंने फर्दर यह bowls और डिशेज और उसको वो करने के लिए keyword को जो है एक दूसरे keyword को यहां पर घुसाने की कोशिश की है अब यह you can call it as a USB your product unique selling point या जो है आपकी जो एक extra benefit है product का वो आप इसको कह सकते हैं कि this is eco-friendly microwave and dishwasher safe ideal five jars and parts अच्छा I don't think के इनको जो है वो यह जो दूसरा keyword है इसमें यह maximum traffic तो अफकोर्स ले वह होंगे बट टाइटल जो है वो काफी lengthy हो रहा है इस वजह से ठीक है इसमें फुर्दर इसको देख लेते हैं कि टाइटल जो है शुड़ बी आज शार्ट आज पॉसिबल ठीक है इसमें अफकोर्स इतना शार्ट भी ना हो कि आप जो है वो एड़ी जास को यह यूटोपिया को जब कापी करें तो उनका तो हो सकता है है फाइव करेक्टर्स हों तो आप कहें जी हम भी फाइब तो दैट वाट वार्ट ठीक है लेकन टाइटल को अप जितना जो है वो लेंग्थी रखेंगे उतनी जो है आप बैसिकली जो आपका सिट्वेंब है क्लिक तुक्र रिक्वाट बैसिकली लूज करते हैं और इसके लाबा ये भी बड़ा important है कि आप title के start पर क्या दिखाते हैं और title के end पर क्या दिखाते हैं इसकी जो recommended length है recommended length इसकी होनी चाहिए title की less than 150 bytes ठीक है बट स्टिल जैसे मैंने कहा कि title को जो है वो निश्टिक्टेट कर रेती है अब अभी इसमें इस निश्ट का मैंने इसके उपर रिसर्च नहीं की तो मुझे नहीं बता कि इस निश्ट की अंदर अब जैसे ये प्लाइक आप लिए 13 है अल्दो के title optimize में कर रहा होगा तो मैं देखूंगा कि क्या मैं इसको replace कर सकता हूं लेकि अगर यह प्लेस्ट है तो इत मेंस इस वहाँ इंपॉर्टेंट कि यहां पर traffic ला रहा है लेकिन जब इसमें जो है टाइटल इसको optimize कर ना होगा तो competitors के जहाए वो टैटल की और न कितना चल रहा है कुछ निशेज होती हैं जहां पर बढ़ा ही टू दी पॉइंट जितना आप टू दी पॉइंट पर ही शाट टाइटल होगा काम करेगा कुछ निशेज ही ऐसी होती है कि आपको lengthy title रखने पड़ते हैं ठीक है में भी यह उन निशेज में से एक हों के इस व हम pack of 13 ही sell कर रहे हैं ठीक है अच्छा यह less than 150 अब ऐसा भी नहीं है कि 250 वाइट हो जाएं इतना लेंक्ती भी ना हो बट आइडिली जो है आपकी जब जब आप last title आप्टिमाइज कर रहे हो तो आपकी कोशिश होनी चाहिए कि यह 150 बाइट के अंदर रहना चाहिए अब यह कि जब आप किसी एक क्लाइट की लेस्टिंग है तो आप इसको ऐसे भी देख सकते हैं आप इसका चक कर सकते हैं कि कितने बाइट हैं किसी भी आप जो है वह आनलाइन किसी टूल के उपर चले जाएं जो आपको जो है वह बाइट जो है उसको जो है काउंटर करके दिखा द अब ये किसी ने अल्रेडी जो है इनकी वेबसाइट पर खायर नहीं दिया हो था ओके ये बाइट काउंटर बता रहा है कि अभी जो क्रेक्टर जूज हो रहे है वन एच्टू बाइट्स बिंग लिस्टिंग आप्टिमाइजर बिंग पीपीसी मैनेजर बिंग अब ये जो वन फिफ्टी से उपर क्रास हो रहा है ना तो मुस्ली तो एमाज़न उनको इंडेक्स ही नहीं करता तो अगर तो वो ट्रैफिक परस्पेक्टिव से हैं तो त्या नट सर्विंग दी पर पस वो ट्रैफिक नहीं ला रहे होंगे ठीक है तो मेरी कोशिश होगी क मैं इसको किसी तरह वन फिफ्टी में अकामोडेट करूं चाहिए मुझे पैक अफ थर्टीन अगर तो यह इंपॉर्टन नहीं है तो इसको वो एक सप्लेट टेस्टिंग भी होती है उसके उपर भी हम डिसकस कर लेते हैं कि कैसे हम जो है वो चीज़े मानिटर कर रहे होते ह अच्छा तो इसमें जो है टैटल लेंग थी है एक इसमें प्राब्लम है इसको किसी भी तरह वन फिफ्टी से कम वो करना चाहिए अच्छा एक और चीज़ आप ख्याल रखी गया कि करेक्टर्स और बाइट्स जो है वो इकुल नहीं होते स्पेशली यह मसला आपको आएगा जर्मन मारिक्ट या इधर उधर उधर उदर उसकी वज़ए यह है कि अब जो आम तोर पे अल्फाबैट्स होते हैं जैसा के एबी सी हो गया ठीक है यह दो करेक्टर है एक कॉमा इसके लावा वन एक करेक्टर है लेकिन जो स्पेशल करे होते हैं जो हम मैथमेटिक्स में भी यूज करते हैं कुछ साइन ऐसे होते हैं वह बाद वकात एक करेक्टर होता है उसके बाइट जो है वो तीन चार होते हैं तो यू है तो सी डिस लिस्टिंग कंटेंट इन टर्म आफ बाइट्स नाट करेक्टर अगर आप जो है वह वह तो वह सकता है आपने वन फिफ्टी क्रेक्टर लिखे हो लेकिन वहो सकता है वन एक्टी बाय। हो जाए तो वन विफ्टी से उपर जैसे आपके इनक्रीज होंगे वह इंडेक्सिंग उनकी नहीं हो पाएगी ठीक है तो फिर उसमें आपको प्राइटाइज करना होगा कि आपने टॉप पे किन्स को दिखाना है और वेककेंड पे जो है या एंड पे आपकी रख्रेक्टर को ले सकते हैं तो यह काफी इम्पोर्टरट है कि आपका जो टाइटल है वह शार्ट होना चाहिए और उसमें भी जो है वो फर्दर वन फिफ्टी बाइट से लेस होना चाहिए अच्छा यहां तक किसी का क्वेश्चन तो नहीं है क्योंकि मैंने सब को म्यूट किया हुआ है जी मेरा क्वेश्चन है जी जी अभी आप एक्जाम्पल दिखा रहे थे और उसमें देखा था कि वो 182 के करीब उसके शायद बाइट से ठीक है तो और आप ने फिर यह मैंचिन किया था कि शायद यह सिफ ट्राफिक बढ़ाने के लिए यह सब किया है तो यह पिर क्या सब्सक्राइब करेगा कि पर एक्जाम्पल अगर इंडेक्स नहीं हो रहा और उसकी ट्राफिक बढ़ रही है तो फिर शायद यही वजाए कि शायद इतना इसको इतना स्टाफी किया हुआ है और फिर अगर इफ इंकेस हम लोग इसको डियूस्पी करते है इंडेक्स हो जाता है तो I mean my question is कि I mean it is helping this way right अगर इतने हैं इनके पास कीवर्ड इसमें तो पुलिट्स बी है बैक अंट में सर्च टर्म्स हैं और बहुत सी जग्हां जिनको लिस्ट कीवर्ड को इकामोडेट किया जा सकता है लाका उसका अगर आपकेस ज्यादा है तो इसका ये मतलब हर गिस नहीं है कि आप कीवर्ड स्टफिंग करें उसकी वज़ी है कि कीवर्ड stuffing जो है वो अफकोस आप उसको ज्यादा ज्यादा कीवर्ड को पर डिसकवरेबल बना इसमें तो कोई शक नहीं कि टाइटल की जो इंडेक्सिंग पावर है या जो रैंकिंग पावर है वो सबसे ज्यादा होती है ट्राफिक लगाने में लेकि इसको यह मतलब भी नहीं है कि आ यसा नहीं है कि यह सेट नहीं बना रहा बद स् इसमें कि चैनिहों स्ट्रेचिल हो रहा है यह स्ट्रैचिल बहुर्द होए य supre्श लिड स्ट्रैचिड एग्ए में तेक्स नार्मेकिंग संस ठीकों में उसर्द लेने आया है उसने आपका इमेज देख लिया है प्राइस देख ली है और उसको पता है कि यह आई मीन तो आप इंटर होना है तो इंटर हो जाएगा ठीक है लेकिन जब आप मल्टीपल जो है वो उसमें कीवर्ड डालते हैं तो एक तो उसकी जो वो एक टाइटल की अपनी से है वो खराब होती है और दूसरा यह है कि जो आप एक एक्स्ट्रा बैनेफिट लेना चाहरे होता है अमाजान से कि शैद वो आपको एक्स्ट्रा इंडेक्सिंग देगा ऐसा भी नहीं है ठीक है अमाजान जो है एक सर्टन बाइट तक जो है कीवर्ड को इंडेक्स करता है उसके बाद जो कीवर्ड होते हैं उनको रैंकिंग में हैल्प नहीं मिलती तो इसी वज़ा से आपका जो टाइटल हो उसके अंदर जैसे मैंने पहले ही बताया कि आप अपना एक कीवर्ड हाइली रेलिवेंट मैंस हाई साच वालें कीवर्ड जो है वो चुन लें ठीक है सा अच्छा बाकी जो है ना इन्फार्मेशन डैट इस डिपेंडिंग आंदी निश जैसे जैसे पैक साइज हो गया अब मैं यहां पर इसको मैंशन भी कर देता हूं कि पैक साइज या इवन अगर मैंटियल का अपना साइज है कलर और इसके इलावा जो है आप और मैंटिरियल ठीक है डिपेंड्स अन निश टू निश ठीक यह जो पैक साइज या उस प्रड़क्ट का साइज क्या है ऐक कोई यह तो उसका साइज मैंशन गया करना इंपॉर्टन्ट है यह नहीं कलर जो है या मिटिवियल तो इसमें जो है वह लिशन डिपेंड्स अब मैं आपको एक एक ग्जांपल देता कि यह कैसे निश अब इसमें ना फर इसमेंपल टेक्स्टाइल की कोई प्रोडक्ट ले लेते हैं डूवे कवर ले लेता हैं आप में से कोई भी करने कोशिश ने कीजिएगा यहां फे आल्रेडी जो है वह बलाडबात हो रहा है और बहुत ज्यादा यह तो इसके अंदर क्या मुझे जो है वह कलर या साइज क्या मैंशन करना चाहिए अब यहां पर आप देखें साइज मेंशन करना चाहिए लेकिन कला तो वह पिच्चर में ही विजबल हो जाएगा है आप एक डिजाइन के लेक बहुत सारे कलर्स भी तो होते हैं लेकिन वह भी पेज के अंदर ही आखने वालों पड़ जाती है तो पर इसी अगे लिए बिलकुल अब यहां पर जो है ना बहुत जो इंपोर्टन्ट है वह साइज और मैटिरियल जो है वह यहां पर बहुत इंपोर्टन्ट है ठीक आप यह स्लीप डाउन यह तो खैर बरे ब्रैंड्ट्स हैं उसकी वज़ा यह है कि अब अब यह देखें यह डूबल जो है ना इसी साइज ठीक है डबडू अब यहां पर इसीज मेंशन करना इसलिए है कि वैंधे तो लिखा तकि अर्लेकर मैंने लेना है सिंगल साइज तो अब मैं यह देखें इन्हों ने डबल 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 तो मुझे पता चल रहा है कि यहां पे जो है वो सिंगल नहीं है चुकि यहां पे साइज के बहुत ज्यादा आप्शन बाइर के पास मुझूद है तो इसलिए हमें यहां पे साइज को टाइटल में मेंशन करना इंपोर्टन हो जाता है ठीक है फर एक्जमपल मैं लिखता हूं सिंगल डूए कवर अब आप देख रहे हैं सबसे उपर जो आई मीन यहां पे में पास जो पॉपप हुआ है तो यहां पे अब मैंशन करना इंपॉर्टन हो क्या है ठीक अगर यह नहीं करेंगे अब उसमें यह है ना के लेट्स पोस अब यह जैसे यह सिंगल की वारियेशन है तो तो क्या हो नैट अच्छा अब जैसे सिंगल की वारियेशन है तो इसकी इंके पास जлы है लिखा तो मैंने यहाँ पे डूए कवर था ठीक है यह ठीक है लेकन मुझे बैक एंड पर पता है कि मैंने सिंगल लेना तो अब होगा क्या कि जिसने टाइटल में सिंगल लिखा अभी यह इनके विचारों के स्पांसर डैड हैं तो मैं को कलिक नहीं कहूंगा इनको जो है वो अच्छा यह देखें अब इन्होंने चुब के सिंगल लिखा हुआ था तो मैं हो सकता था यहां पर एक डबल कहो यहां पर सुपर किंग कहो यहां पर तो मैं मैंने सिर्फ ठीक है अच्छा मैं बात कर रहा था इंटेंट वेस चीजों की जैसे साइज कलर में डालना चाहिए कब नहीं अब जैसे कोई भी निशोगी इस तरह की निशोगी तो टैफिनेटली जो साइज है विच इस वेरी इंपॉर्टन के इसमें जो अगर सिंगल की वरियेशन है तो उसके अदर मेरी कोशिश होगी कि मैं सिंगल डूवे कवर को तो सिंगल को जह है वो टाइटल का हिसा बनाऊ अगर डब कीवर्ड देखें कीवर्ड स्टफिंग की जो मैं बात कर रहा था वो इसलिए कर रहा था कि अब यह देखें यहां पे जो चीज़ इगनोर हो सकती है ना वो यह हो सकती है कि यहां पे कीवर्ड स्टफिंग करने के चकरों में बड़ी ही मेजर और इंपॉर्टन्ट जो कीवर्ड और उसमें आपको जो है साथ में जो आपकी इंफार्मेशन जान जाए वो इस तरह कि अगर इंपॉर्टेंट है तो पैक को साइज कलर उसको इंपॉर्टेंट करें तांके आप कस्टमर को पता चले कि मैं जो चीज लेने आया था वो यहां पे है मैं आपको अभी व पहली कर प् 5000 वो ट्राव के ऑप्वा है ता तो मैंने जो है वहां पे गरीन बैग्गराउंड कि उसमें मैं लिखा तो मैंने सिर्फ green background लेकिन साथ में चूंके मेरे mind में एक खौफ था कि जी दराज पर फ्राड ज्यादा होता है तो मैं उसका rating score और वो बहुत important देखा था कि या number of reviews कितने हैं तो price को मैं बहुत बाद में देखा था कि reviews होने चाहिए था कि I mean कुछ social proof trust हो price तो मैं 4500 ज्यादा भी देदोंगा it's not a big deal ठीक है अब यह मेरा mind में था जिसको हम buyer intent कहते हैं तो मैं एक तो जो है वो reviews देख रहा था साथ साथ देख रहा था मुझे एक certain size का चाहिए था तो वो मुझे size देखा था वो कहां पर कहीं पर वो अगर image में नज़र आ गया या कहीं पर title में नज़र आ गया तो मैं just उसके click करके उस listing में jump कर जाता था कि ठीक है ये मिले तो अब अगर कोई कोई अगर हमारे जैसा आम तो पर अगर SEO expert हो वो तो यहां पर title के अंदर तीन-चार keyword जो है वो ठोंस देगा कि जी maximum discoverability हो रही है maximum traffic को उपर index किया जा रहा है लेकिन customer उसने तो जैसे मैंने तो जो है वो गरीन बैक्राउंड लिखने के बाद मुझे तो नहीं उससे concern के उतने कितने keyword के उपर optimize किया हूँ है मुझे तो सिर्फ concern इसके उपर है कि उसने वो size लिखा हुआ है जो size मैं लेने आया हूं इतने inch by inch का यतने foot by foot का क्या वो size है उसमें अगर वो नहीं है तो मैं उसको click ही नहीं करूंगा तो उसकी वो traffic कहां गई उसने तो वो traffic ज्यादा करने के चक्रों में traffic lose कर दी है ठीक है in in real sense ठीक है तो that is very important के keyword जो है आपका एक keyword जब हो गया तो उसके बाद जो आपका focus होना चाहिए title में वो most important parameters के उपर होना चाहिए which cannot increase which cannot be a keywords but a features like size color something like that ठीक है अच्छा इसके इलावा जो है एक यह है कि आप जो जो भी आपका word है उसका first letter जो है वो capital होना चाहिए each word specially जो nouns होते हैं ना उनका अब जैसे prepositions हो गई far with of इनको आप of course समय ही रखेंगे लेकिन जो पर जो नाउन होते हैं जैसे silicon stretch लेट्स तो इनका जो है वो first letter जो है capital ही होना चाहिए ठीक है जी अच्छा इसके इलावा जो है आप इसको different device इसको अगर मैं नाम दूँ तो it should be optimized in term of device उसकी वज़ा यह है कि जब mobile पे जो है वो customer जो सर्च कर रहा है उसको जो इनिशली जो है वो character नजर आते हैं आपके title के see more पे click करने से पहले वो आते हैं 75 character नजर आते हैं ठीक है इसके लावा जो tablet पे buy कर रहा है उसको आपको जो है वो पहले 115 जो character है title के वो नजर आएंगे और चुक्कि हम तो PPC point of view से बात कर रहे हैं हम तो sponsored ads की भी बात कर रहे हैं तो जो आपका sponsored ad है उसके जो है वो 35 to 40 characters जो है I'm not sure exactly it can be 40 तो यह characters जो है उसको title के नजर आते हैं तो you just have to make sure that your main I mean the key information has been addressed in this character limit ठीक है अगर तो PPC में STR click-through rate की हम बात कर रहें तो उसमें जो है वो main जो है वो चीज़ आपकी यहां पर पहले चाल करेक्टर चालिस करेक्टर 35 करेक्टर तक हाइलाइट हो जानी चाहिए overall जो है mobile में 75 characters तो आपका जो title है वो device perspective से भी optimized हो कि अगर left mobile से अगर majority मोपाइल से भाई कर रही है तो आपको पहले जो है 75 character में अपनी बात कह देनी है जो की most important जो उसका factor है keyword होगा और साथ में उसका USB होगा ठीक है अच्छा इसके इलावा जो है अगर तो जो है जैसे नंबर होते हैं नंबर शुड वी जैसे pack of 13 है ना तो यहां पे आपने 13 नहीं लिखना बलके आपने 13 ही लिखना तो अगर कोई सी नंबर को आप यूज करना चाहरे हैं तो नंबर कोशिश करें कि उसमें वैसा ही होना चाहिए जैसके digit की फार्म में और इसके इलावा जो है आपके पास अगर तो कोई यूनिट लिख रहे हैं ठीक है जैसा के किलो गराम है ठीक है तो इट शुड़ भी या यूके के अंदर जैसे आउंस यूज़ करते हैं तो मैयरमेंट जो है इस शुड़ बी इन वर्ड फार्म मैयरमेंट आप कोशिश करें कि उसको वर्ड फार्म के अंदर ही हो लाइक आउंस किलोग्राम इस तरह का जो है आप उसके लिहांसे उसको अप्टिमाइज कर सकते हैं इसके इलावा जो है आप और क्या कर सकते हैं इसमें अगर आपको सेपरेट करने हैं अपने यूएस पी को या अपने की फीचर को तो आप जो है वो केंडिए इस को आप कॉमा डश तू सेपरेट इस पेर इस फीचर ठीक है अब जैसे के यहां पे हम देखें अब यह देखें इननने न यह इसको जैसे यह एई eco friendly microwave इसको इन्होंने separate करने के लिए यहां पे जो है वो उसका जो है वो help ली हुई है कामाज वगारा की ठीक है अच्छा तो ठीक है कोशिश तो मेरी थी कि इसको जो है वो maximum हम लोग वो कर लें इसको यहां हम अगले लेक्शे में को है इसको फर्दर कंटी अब टाइटल हो गया है टाइटल विया डान विट टाइटल हम जो है वो फर्दर बुलेट्स इमेजिज और बाकि जो फ्रेंट अप्टिमाजेशन में जो की परमीटर हैं उनका जो है वो नेक्स्ट लैक्चर में जो है इंशाल्ला वो कर लेंगे तो अभी आपका जो है वो कोई क्वेस्टन है न तो कर लिए नेक्स्ट जो है वो फाइव मिनेट्स में हम कर लेते हैं बाग की अगर कें यू प्लीज शो दी वर्ड डाकुमेंट या आपको शो नहीं हो रहा था वर्ड डाकुमेंट जो मैं टाइप कर रहा था आमना ठीक है ठीक है आई डॉंट नो क्यों ने क्यों रिखा मैं सम्झाए शाद जो है वो सिर्फ एक स्क्रीन फुल स्क्रीन शो शेयर हो रहे थी बलके सिर्फ वो शैद एमाजान का जो ब्राउजर है वही शो हो रहा था ठीक है तो टाइटल के हावाले से जो है अगर आपको क्यों क्यों वगर रहे हैं तो आप पूछें अदर्वाइस यहां कि नेक्स इंशला सेचर्डे को यहां मैं इसको कंटिन्यू कर देंगे ठीक है आपको एक दफार अन्म्यूट भी कर लेता हूं मैं भी कुछ लोग आडियो पे क्वेश्चिन पूछना जा रहा हूं अन्म्यूट देंसल्फ यह जी मैं आपको आन कर दिया इसको ओके कर दिया कर दूंगा मैं जो आज कर सेशन है यह भी अप्लोड कर दूंगा लेट नाइट और यह वर्ड डाकुमेंट भी आपके साथ शेयर कर दूंगा ठीक आपके आपके वर्ड फाइल शो हो रही थी बस मुझे एक आप पॉइंट देखना था अदो इस ओके आपको वैसे भी आइसे भी आइट ओरा मीटिंग लिए जी आप पूछें जी आप क्वेश्चन है तो पूछें मिटिंग का मिटिंग तो बिल्कुल वह स्टार्ट हो गई है तो कोई नहीं मैं पाई-दस मिन लेट हो जाएंगा नोश्यूस अन्य इपस्वेरी मॉच प्रेली अच्छे से एक्स्प्लेंग वावा था तो अभी क्वेश्चन नहीं में रख़ प्रेश्चन के लिए वह वर्ट फाइल खुलिए का उसका ना स्क्रीन शॉट ले लेते हैं तक हम पता हो कि हमने कहां से बारत अगर कोई इस टॉपिक गर रिलेटिव क्वेश्चन होना तो हम भी करने जी जी शूर यह लेले हैं आप सक्वीन विजिबल है ना जी जी तेंक जब इनिवस्टी में था मेरे तो टीचे मुझे तन थे आज़े कमा पूछते हैं अच्छा वाइल गोई थूट्रू इस पॉइंट्स मुझे एक क्वेश्चन पूछना था क्या था कि नीश प्रेलेटिट कुछ थोड़ा बहुत उसको डिफरिंट करना पड़ता है है कि सिर्फ इसी तरह हमने बस इसको एक तरह का अंडरस्टैंड करना है यह जो है ना मस्ट हैव आइटम्स जो होते हैं ठीक है यह वो चीज़ है ठीक है तो वन फिफ्टी बाइट से उपर नहीं जाना था है आपकी प्रार्टी यह होनी चाहिए ठीक है तो उसमें फिर के चीजों को कि मैंने क्या वो करना क्या नहीं करना और इसके लावा आप एक दफ़ाव जो है वह अपनी तरफ से फुली अप्निमाइज करकी चीज़ें चले जाते हैं बात में हम लोग स्प्लिट टेस्टिंग कर रहे होते हैं और सप्लिट टेस्टिंग को मानिटर का बैस हो गई ठीक है इसको जो हम मानीटर का रहे होते है ना इस चेंज को वो होती है बेसिकली पीपीसी से आलदो के आपकी बिजनेस रिपोर्ट का डाटा तो होते ही होता है लेकिंपीपीसी से बहुत अच्छे दरीके से यह इन्शाला जब हम पीपीसी वाले पोर्शन पर जाएं है तो बहुत से बुलेट्स में दर-दर हम क्रिस्मिस को अकामोडेट करने की कोशिश कर रहे हैं लाइक ठीक है तो यह एक तो सीजनल चेंजिस होती है कुछ होती इंप्रुमेंट के टाइटल से आप सैटिस्वाइड नहीं आप कुछ चेंज करते हैं और फिर एक हफता उस जी जी बिलकुल यह पूरी लिस्टिंग आप्निमाजेशन में टाइटल आप्नी साइंस है बुलेट्स के अपनी साइंस है बेकन पे अपनी साइंस है बैकन साइंस की क्योंकि देखें यहां पर मैं आपको एक इंपोर्टन चीज बताना भूल भी गया अब जो टाइटल है अगर मैं अबज्टिव की बात करूंगाँ ना इसका अबज्टिव बरहें ही सिम्पल है इस थीख है आप जे खरें अपने अड्रेस करना होता है यह ज़िए आपको गईडर्वान दी है इसके थूख यहां पर आपने अपनी प्रोडूक्ट को बताना होता है कि आप बेसी तो मेरे पास जो नेक्स्ट इंपोर्टन चीज थी वो साइस थी तो उसने उन्हों बता दिया कि हम इतने साइस की चीज बेच रहे हैं तो यहां पर आपने वट को अड्रेस करना होता है टाइटल को चैने, इस क्लिर फर मी थीक है थैंक यू सो मच तो अभी जो है वो यहां पर सेशन को एंड करते हैं बाकि इंशाल्ला सेचर्डी को जो है हम कंटिन्यू कर लेंगे जैसे अभी हमने टाइटल के बारे लिए आइटिंग पड़ा है सब को आइटिंग तो हम उसके उपर सब कोई मेरे टाइटल बना गया को सब्सक्राइब के लिए कि क्या अभी जो है मुझे चीजें जो है वो मैं आपको एक तरह डिलेवर कर दूँ बाकि यह है कि मैं इंशाल्ला जब एक सेग्मेंट तो मैं आपको एक प्रोड़क्ट प्रोजेक्ट दूँगा जिसमें चीजें मैं एवलेट कर लूँगा कि किसने कितना सीख है चीजें तो अभी अभी के लिए आप सीखते जाए और अपने एंड पर बिलकुल प्रेक्टिस करते रहें जो आज जो टाइटल हमने देखा है आप अगर किसी क्लाइट के उपर बाहत करें वहां पे टाइटल अप्रिमाज़ेशन इस पॉइंट आप यू से देख लें अपनी प्रेक्टिस दुरूर करें लेकिन इन इन अफ दिस अप्रिमाज़ेशन सेग्मेंट आइवल गिव यू अ लिटल प्रोजेक्ट टू ऩर थे कि ट्राइट अप्रमाज़ेशन आप नेच़ अपने वालट अपने हैं रस्किया खिया लेकिन आद्री आप नेच्ट बाज ऊंठाट के अग्यर गिव अभी अपने अप्रेट पाइब थे फाइल जयूँ और जो पर पर नहीं पता थे ज़िए इसमें है, की उपने बताई हुए उस पे भी तो जिप दिटिए इसमें आपने बताई हैं वह जरूं नहीक हैसी तो पाने हैं किसी और था बन रहे हैं ठाल रहे हैं, को Division State को जोड़े हैं तो चीज fibreे हैं, इसके हैं तो शूरेन अपकुर्ण नेख रहे हैं कर relying using the sc आप कर दोदें करें जिसमें को इतने हैं, जुड़े हैं ए झाले के फिल्स का लिए अताल हैं ठीक है तो जब हम अपने लिस्टिंग आ रहे हैं तो हमें कोई नहीं जानता हम इसकी पजाए अपना कोई एक कीवर्ड रखें ताकि वो जब हमारे कुछ आ जाएं रिव्यूज आ जाएं तो हम उसके बाद अपना बैनिक बाद में भी आए कर सकते हैं कुछ लोग यह कहते है सेकंड़ी नो कीवर्ड स्टफिंग वाल आपने का कि मतलब हमें एक टाइटल में कीवर्ड रहना चाहिए अभी इस पर यह भी इसक्रेशन हैं कि मतलब अगर हमारा जो में कीवर्ड है उसको वो हम क्यों राख रहे हैं लेजर टार्गटिंग के लिए कि हमारा वो सबसे पह प्राक्शन है इसमें गाएब करें आफ हमारा करें कीवर्ड स्टफिंग उसमें गाटिंग नशारuse को उसमें प्र हमें घुपक शाइब कॉल जाएख करें तो इसमें बस्में तृटव सा उश सन्में जो क्या है पतानी चाहिए उसमें पैक सायझ, कलर , भी साइज, तो यह चीज़ की मेंचन करना बहुत ज़ूर गार एकश्पोस मैंने कुछ देनी है तो मैंने तो लेनी ही ने पेर लेना है कि एसमें इतना इंपर्टन हो सकता है कि हो घक है आप ती-दूसर ही डालना पड़ेगि के वह एक दो रहिएन और डर्टम शचार शाथ करेंड वाली वह बैसलिडिर अप्रोच बहुंश के आप क्या करता है QUE आप जो priority है ना असल में वो keyword को stuff करना होता है you can miss very important information जिसका हो सकता है कोई search volume ना हो demand ना हो जैसे के size color pack size हो गया material हो गया इसका हो सकता है कोई search volumes ना हो कुछ ना हो लेकिन आप अपने keywords को stuff करने के चक्रों में वो information miss कर सकते हैं तो वो keyword stuffing वाली वो approach basically dangerous है but if you can accommodate your keyword which makes sense which accommodate all the highly relevant information which deserves to go to title then it's good और दूसरी बात यह है कि यह मने आपको एक जो है वो जैसे मैंने आपको यह बताया ना इसमें यह guidelines है but of course जैसे मैंने आप बहुत पहले भी कि इसमें dictated by niche and listing age जैसे जैसे आपकी listing की age होती रहती है आपका title change होता रहता है आपकी niche बहुत हद तक आपके title को dictate करती है और इसमें definitely कोई एक जो है वो एक clear cut नहीं है कि जिसमें आप कहें कि आप हमेशां यह यह चीज़ डालें आप पैक साइज ना डालें से टाइटल साइज और सोरी साइज या material ना डालें बलके आप उसमें जो है चीज़ें एक तो over the period of time test भी कर सकते हैं दूसरा यह है कि देखें जब आप करेंगे आपको जो competitors है ना आप उनको भी तो idealize कर रहें ना कि वो इतनी ज़्यदा sales ले रहे हैं जो कि आपके ही उकाद के sellers हैं तो उनको जब आप देखेंगे तो वह वह आपकी निश्ट का हिससा है ना तो अगर वह बता रहे हैं ना कि बैसिकली पैक साइज वो मैंशन कर रहे हैं इसके लाव आपने अफ्कोर्स जब आजिस इंसाइड के उपर काम के वह तो वहां पे भी आपको पता होगा तो क्लीर कट गालेंड तो बिल्कुल में देगा लेकिन निश्की अपनी गालेंड होती है निश्को फालो करता होता ह जैसे मैंने आपको एक मिसाल दी है कि जब मैंने वाइड गर्रीन बैक्रूंड करते हैं तो आपकी इंपोर्टेंट इंफरमेशन मिस हो जाती है जैसे मैंने आपको एक मिसाल दी है कि जब मैंने गरीन बैक्रूंड खरीदने के बाद मेरे लिए जो चीज मैटर कर वही थी वह एक उसका जो है साइज कितना है और दूसरे यह कि नमबर आफ रिव्यूज कितना है यह दो चीजे मैं देख रहा था उस पर क्लिक करने से पहले तो यह निश्पे बिलकुल डिपेंड करता है और दूसरी जो आपकी बात ही ना ब्रैंड नेम वाली ब्रैंड नेम आपको की लांग टर्म अ फूचर में अच्छे साइज वाले प्रोडक्ट में भी प्रोडक्ट के साथ डिल कर रहे हैं तो आएस्ट आपका जो ब्रैंड नेम होता है उनके माइड में बैठ जाता है तो यह किसम की लांग तर्म इंवेस्मेंट है अगर तो आप देखे हैं कि आप अपने आपका ब्र प्राब्लम आप उसको कर दें आप अपने के वहां पर कोई कीवर्ड बिठा दें बट अगर आप लांग टर्म अप्रोच के साथ देखना चाहते हैं अगर आप पील में वागई ब्रैंड बिल्डिंग करने है तो यह ब्रैंड मस्ट बी अड़ स्टार्ट अप दी टाइट जो लूज कर देते हैं तो इट मेंस के हम अपने आपको बहुत बड़े कॉम्पुटिशन में जोहों करें हैं उसको तो बिल्कुल भी मतलब एक लाथ है या उससे ज्यादा वाले हैं उसकी बात नहीं का रहे हैं जो होते हैं जो हमारी प्रोड़क्ट से रिलेड़ेड अपने टाइटर में सेकिंड ली है अभी अपने ब्रैंड ने वाली बात भी आपके ठीक है कि मतलब साट में जो लोग हमें बिखने आ रहे हैं वह बहुत में भी आड़ किया जा सकते हैं लेकि यह टोटी जोती है यह भी टेस्टिंग पे सारा डिपेंड कर रहा है हम क्या क्या हम कोई भी एक समारा मतलब हाड और फास टूल्स नहीं होते हैं कि हम ने यहीं अप्लाए करना है जैसे कि आप देखे हैं यहां पर मैंने इसलिए यहां पर लिख भी दिया है सप्लिट टेस्टिंग सब्लिट नाम इसी चीज़ कहा कि आप चैंजिग अंटिल यू है वो सेश्टिंग में हम इसको डिसक्स कि